लेबनान की राजधानी बेरूत में मंगलवार शाम हुए भीषण धमाके में अभी तक 100 से अधिक लोगों की मृत्यु हो चुकी है, जबकि 4000 से भी ज्यादा लोग घायल हुए हैं। भीषण विस्फोट में शहर के बंदरगाह का एक बड़ा हिस्सा और कई इमारतें क्षतिग्रस्त हो गई। जर्मनी के जियो साइंस केंद्र GFZ के अनुसार विस्फोट से 3.5 की तीव्रता का भूकंप भी आया। विस्फोट इतना भीषण था कि उसकी आवाज 200 किलोमीटर दूर से भी अधिक सुनाई गई। इस विस्फोट से कई सारे वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। ऐसा ही एक वीडियो है जिसमें एक दुल्हन सज धज कर प्री वेडिंग फोटोशूट करा रही है और धमाका हो जाता है। वायरल वीडियो में नजर आ रहा है कि दुल्हन का सफेद गाउन पहने एक लड़की फोटोशूट करा रही है, तभी अचानक धमाके की आवाज आती है और उससे पैदा हुई शोक वेव से कैमरे समेत सभी सामान बिखर जाते हैं। वीडियो के दूसरे हिस्से में दूल्हा दुल्हन और शूटिंग कर रहे लोग भागते हुए नजर आ रहे हैं। लेबनान और दुनिया की सोशल मीडिया पर इस तरह के कई वीडियो वायरल हो रहे हैं। धमाके के बाद पूरे बेरूत शहर का हाल बहुत बुरा है और घटनास्थल के आसपास लाशें बिखरी देखी गई हैं। पहले आप भी देखिए भीषण विस्फोट की सारी वीडियोस जो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं।
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
लेबनान की राजधानी बेरूत में मंगलवार को हुए भीषण विस्फोटों में तकरीबन 100 से अधिक लोगों की मौत हो गई, जबकि 4000 से अधिक लोग घायल हो गए। लेबनान की राजधानी बेरूत ने मंगलवार जैसा धमाका कभी नहीं देखा। यहां किसी जंग के बाद का जैसा दृश्य था। कम से कम 100 लोगों की मौत हो चुकी है, 4000 से अधिक लोग अस्पतालों में भर्ती है। धमाका इतना भीषण था कि इसका अंदाजा बेरूत के गवर्नर मार्दन अबोद के बयान से लगाया जा सकता है। वे रोते हुए बोले, जैसा जापान के हिरोशिमा और नागासाकी में हुआ, मुझे वैसा ही महसूस हुआ। जिंदगी में इतनी तबाही कभी नहीं देखी। धमाके की गूंज 200 किलोमीटर दूर साइप्रस तक सुनाई दी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी इस घटना पर गहरा दुख जताया है। यह धमाका बेरूत बंदरगाह के पास स्थित एक गोदाम में हुआ। राष्ट्रपति मिशेल औन ने कहा कि 2014 में एक जहाज से जब्त 2700 टन अमोनियम नाइट्रेट यहां रखा हुआ था। इसका इस्तेमाल फर्टिलाइजर और बम बनाने में किया जाता है। बिना किसी सुरक्षा इंतजाम के यह 6 साल तक यूं ही पड़ा रहा। ऐसी लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जा सकती। हालांकि अभी भी यह स्पष्ट नहीं है कि आग कैसे लगी जिससे बाद में धमाका हुआ। एक अंदेशा यह भी है कि आग वेल्डिंग की चिंगारी से भड़की।
बुधवार की सुबह जहां किसी जंग के बाद का जैसा दृश्य था, हर तरफ बर्बादी और बारूद की गंध, धुआं अब भी उठ रहा था। धमाके के आसपास की अग्निगत इमारतें ध्वस्त हो चुकी थी। स्थानीय मीडिया के अनुसार धमाके के बाद अस्पतालों में अफरा तफरी की स्थिति पैदा हो गई। कई घायलों को वक्त पर इलाज नहीं मिल पाया। भीषण आर्थिक संकट और स्वास्थ्य सेवाओं की लचर स्थिति के बीच अस्पतालों में भारी भीड़ जुटने से कोरोना संक्रमण में भी तेजी से आशंका जताई जा रही है। बेरूत में धमाके के बाद लोगों से शांति बनाए रखने की अपील की गई। वहीं भारतीय एम्बेसी ने बेरूत में फंसे लोगों के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी किया है। बेरूत में हुए धमाकों पर लेकर भारतीय दूतावास की तरफ से कहा गया है कि सभी संयम बनाए रखें। साथ ही अगर किसी भी भारतीय को मदद की जरूरत हो तो वह दूतावास के हेल्पलाइन नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुतेरस ने इस घटना पर गहरा दुख जताते हुए मृतकों के प्रति संवेदना व्यक्त की।
Like it based on the explosion. I've met with some of our great generals, and they just seem to feel that it was. This was not a some kind of a manufacturing explosion type of event. This was a seems to be, according to them, they would know better than I would, but they seem to think it was a attack. It was a bomb of some kind.
Ammonium nitrate एक तरह का निट्रिक एसिड का अमोनियम कंपाउंड होता है और ख़ास तौर से इसका इस्तेमाल फर्टिलाइजर्स वगैरह में किया जाता है क्योंकि ये पानी में आसानी से घुल जाता है। तो जब पौधों में इसको डालते हैं तो इसमें से जो नाइट्रोजन निकलता है वो पौधों की फसल के लिए लाभदायक होता है, जिससे अच्छी फसल होती है। उसके अलावा इसका खास तौर से एक और इस्तेमाल होता है जहां इसको एक्सप्लोसिव की तरह इस्तेमाल किया जाता है। ये अपने आप से कंपाउंड एक्सप्लोसिव नहीं होता है, लेकिन जब इसमें एजाइड कंपाउंड्स मिलाए जाते हैं तो ये एक्सप्लोसिव हो जाता है और जब इसमें फ्यूल ऑयल मिलाया जाता है तो ये एनफो नाम का एक बहुत ही खतरनाक एक्सप्लोसिव बनता है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.